चैही आज का हमारा टॉपिक है भारत की वनकी सोध सर्ष्थान मोस्ट इंपोर्टिन टॉपिक है यहां से बहुत सारी कोशन जो है एक्जाम में पूछे जाते हैं एक्जाम कोई सा भी हो तो आए ज़रा देखते हैं यहां आप देखेंगे यह हमने भारत का मैप बनाया है मैप को लोकेट करते हुए ही भारत के जो वनकी सोध सर्ष्थान है उसको हम लोग देखेंगे क्योंकि मैप से जल्दी समझ में आता है और याद भी रहता है तो आप भी अपने कौपी पर इसी तरीके से बना लीजिए यहां देखेंगे यहां पर पढ़ता है हिमाचल परदेश हिमाचल परदेश की सिम्ला में हिमाले बन सोध संस्थान है ये पूछा भी गया है कि हेमाले वन सोध संस्थान कहां पर है तो ध्यान रखेगा हेमाचल परदेश में और हेमाचल परदेश में भी कहां सिमला में यह दोनों नाम याद रखने हैं, क्योंकि एक्जाम में या तो हिमाचल परदेश की बारे में पूछेगा, या फिर सिमला, या फिर दोनों ही नाम दे देगा, तो ध्यान रखेगा हिमाचल परदेश की सिमला में हिमाले बन सोध संस्थान है, फिर आप यहाँ पर आएंगे, यहां पढ़ता है उत्राखंड, उत्राखंड में बन की सोद संस्थान जो आप देखेंगे तो तीन हैं, और यह किसी न किसी एक्जाम में पूछे भी गए हैं, तो आप देख सकते हैं उत्राखंड में, पहला आप देखेंगे भारतिये बन सर्विक्षन, यह बहुत बार एक सोद संस्थान है, यह भी उत्राखंड में है, अब यहां पर आपको नोट करना है, यहां पर केबल लिखा है बन सोद संस्थान जो उत्राखंड में है, यहां पर आपने पढ़ा हेमाले बन सोद संस्थान, दोस्तों इसमें हेमाले लगा है, तो ध्यान रिखिएगा, अगर आपसे हेमाले वन सोध संस्थान पूछे तो हेमाचल परदेश शिमला केबल वन सोध संस्थान पूछे तो उत्राखंड क्योंकि डाउट रहता है एक्जाम टाइम में फिर आप तीसरा देखेंगे भारतिये वन की अनुसंथान बसिक्षा परिशत यह पूछा भी गया है कि इसे आप याद कैसे रखेंगे आप जानते हैं कि शिक्षा हम लोग लेते हैं तो उसमें हम लोग उत्तर हो जाते हैं तो उत्तर से ध्यान रखेंगा उत्तराखंड तो शिक्षा से समंदित उत्तराखंड ध्यान रखेंगे ऐसे याद रखना है यहां आप देखेंगे यहा जीले में आप देखेंगे तो समाजिक बनकीव पुनरबास केंद्र है यह पूछा भी गया है कि समाजिक बनकीव पुनरबास केंद्र कहां है तो ध्यान रिखेगा उत्तरपरदेश में और उत्तरपरदेश में भी कहां इलहाबाद में फिर आप यहां पर आएंगे यहां पर दिखेंगे पड़ता है असम के जोरहाट में दिखेंगे तो असम के जोरहाट में वर्षा40 involveन अनुसंद्धान सस्थान है यह दोस्तों दोनों नाम याद रखने हैं आपको क्योंकि कभी कभी या तो असम पुछलेगा या फिर जोरहाट पुछलेगा तो दोनों की नाम पता होना चाहिए कि असम के जोरहाट में बर्शा बन अनुसंद्धान संस्थान है फिर आप यहां आएंगे यहां पर पढ़ता है जारखंड जारखंड की राजधानी आप जानते हैं राची है तो राची में बन उत्पात कता संस्थान है यह पूछा भी गया है कि बन उत्पात कता संस्थान कहां पर है तो ध्यान रखेगा जारखंड में और जारखंड में भी कहां राची में फिर आप यहां आएंगे यहां आप देखेंगे यहां पढ़ता है तेलंगाना तेलंगाना के हैदर यहां पर आएंगे यहां पढ़ता है मदपरदेश मदपरदेश में आप जबलपूर में देखेंगे तो जबलपूर में उश्व कटबंधिये वन अनुसंधान संस्थान है जो मदपरदेश के जबलपूर में पढ़ता है और मदपरदेश के एक और जिला है छिदबाड़ा छिदबाड़ा में आप देखेंगे तो बन की अनुसंधान व मानव संस्थादन विकास किंद्र ये दो बन की सोद संस्थान जो है ये मध्परदेश में है एक तो जबलपूर में है उश्रकटबंधिये बन अनुसंधान संस्थान और एक है छिदवाड़ा में बन की अनुसंधान ब मानव संसादन विकास किंद्र तो ये दोस्तो भारत के जो बन की सोद संस्थान है वो हमने आपको बताया एक बार हम लोग रिवाईस कर लेते हैं यहां पर क्या था हिमाचर परदेश हिमाचर प्रदेश की सिमला में हिमाले वन सोध संस्थान है फिर आपने देखा उत्राखंड उत्राखंड में तीन वन की सोध संस्थान है भारतिय वन सर्वेक्षण वन सोध संस्थान भारतिय वन की अनुसंधान वा सिक्षा परिशत यहाँ पर आपने देखा था उत्तर प्रदिश के इलाहबाद में समाजिक बन की व पुनरवास केंद्र फिर आपने यहाँ देखा असम, असम के जोरहाट में बश्या बन अनुसंधान संस्थान यहाँ पर आपने देखा था छारखंड, छारखंड की राची में बन उत्पात कता संस्थान यहाँ पर पड़ता है तेलंगाना, तेलंगाना की हैदराबाद में बन जयब भिधता संस्थान फिर आपने देखा था मदपर्देश मदपर्देश के दो जीलों में आपने देखा था एक तो आपने जबर्पूर में देखा था उश्र कडवंधिये बन अनुसंधान सस्थान और एक छिदवाड़ा जीले में आपने देखा था बन की अनुसंधान वह मानव संसाधन विका वीडियो आपको कैसी लगी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं एक नेक्स्ट टॉपिक में जय हिन जय भरत